पिछले वीडियो के अंदर हमने function of reagent के basis पे आपको कुछ problem solve करने को दी थी initial level की problem लेकिन base जरूरी होता है एक बड़ी मंजिल को तैयार करने के लिए बड़ी building को तैयार करने के लिए मुझे पुरी उम्मीद है कि आपने इसके बारे में कुछ ना कुछ आफरोर्स किये होंगे और इन प्रॉब्लम्स को solve करने कोशिश की होगी I.E.M. में आपको इनके जवाब बताता हो लेकिन ध्यार रखेगा ये problem तभी solve होंगी जब आप function of reagent उसे बड़े अच्छे से कर भाएंगे जिसका हमने description में भी link दिया है और उपर यहाँ भी function of reagent का पहला lecture उसका link आपको दिया जाएगा देखें फर्स्ट reaction में conversion का ये उसूल होता है कि आप ये पहचाने reactant क्या है product क्या है और उसमें change क्या आया है हम यहाँ इस reaction में देख सकते हैं इस carbon पे bromine आया है इस carbon को हम allylic carbon के नाम से जालते हैं multiple bond से next carbon allylic carbon कहलाया जाता है allylic carbon पे hydrogen हटा bromine अटेच हुआ आप change देखिएगा hydrogen हटा bromine अटेच हुआ अब ज़रा सोचिए आपको function of reagent में हमने क्या कोई ऐसा reagent बताया था जो allylic position पे work करता है ज़रा सा सोचिए नहीं तो अपने notes को लीजिए तुरंत आपको याद आएगा चार reagent आपको allylic substitution करवाने के लिए बताये गए थे और अगर आपको bromine लगाना है तो उसका भी best method आपको बताये गया था और वो था हमारे पास NBS अगर आप simple NBS भी लिखे आएंगे आपका जवाब correct होगा 100% correct होगा अब ध्यान देखिए second problem पे second problem पे reactant आप product में देखिए change क्या हुआ है क्या चीज add होई है ये CS3, ये CS3 same है, identical है यहाँ एक hydrogen था यहाँ दो आगे यानि एक तो hydrogen आया है यहाँ पर CH2 था यहाँ CH2 पे bromine आ गया यानि bromine भी आया है हम कह सकते हैं HBR आया है अब HBR के बारे में दो बाते clear हैं या तो मार्कॉनिक ओफ एडिशन होगा या एंटी मार्कॉनिक ओफ होगा मार्कॉनिक ओफ होगा एंटी मार्कॉनिक ओफ होगा आपको मार्कॉनिक ओफ और एंटी मार्कॉनिक ओफ एडिशन पता होना चाहिए मारकॉनिक ओफ में नेगिटिव पार्ट उस पे जाता है जहां लेस हाइडरोजन है अगर यहां मारकॉनिक ओफ रूल फॉलो हुआ होता तो नेगिटिव उस पे जाता है जहां लेस हाइडरोजन है लेकिन ऐसा नहीं हुआ नेगिटिव उस पे गया है जहां ज़ादा हाइडरोजन है यानि मारकॉनिक ओफ के उलट हुआ है एंटी मारकॉनिक ओफ रूल फॉलो हुआ और ये हमें ध्यान रखना है कि एंटी मारकॉनिक ओफ रूल परोकसाइड की प्रजेंस में होता है तो HBR परोकसाइड नेगिटिव इढ़ आएगा पॉजटिव इढ़ जाएगा और इस तरह से हम अपने प्रोडक्ट को बता पाएंगे प्रोडक्ट को सीख पाएंगे तो इस तरह से अलकायल हिलाइड अरायल हिलाइड तयार होता जाएगा क्लास 11 के बच्चे भी इसके बारे में कन्वर्जन करना अगर सीख लेंगे तो क्लास 12 के लिए एक स्टॉंग फांडेशन तयार होगी यहाँ देखिए अब यहाँ पर क्या हुआ हाइड्रोजन और CH2 चेंज क्या है यहाँ हाइड्रोजन था यहाँ ग्रोमीन आया है यहाँ CH2 था यहाँ CH3 यहाँ एक हाइड्रोजन भी एड़् हुआ है तो हमालने थे हैं HBR एड़् हुआ है मार्कॉनिक ओफ या एंटी मार्कॉनिक ओफ अपने रूल्स पर ध्यान दीजिए नेगिटिव उस पर जा रहा है जहाँ लेस हाइड्रोजन है अगर नेगिटिव लेस हाइड्रोजन पर जा रहा है तो सिंपल मार्कॉनिक ओफ एडिशन आप सिर्फ HBR लिख दें आपकी रियक्शन हो जाएगी कनवर्जन पूरा हो जाएगा उमीद है आराम आराम से ध्यान से अगर आप कनवर्जन को करेंगे तो ये आप से डेफिनेटली होंगे आप वे से कुछ बच्चे हो सकते हैं जिनें ये पहले से ही कर लिये हुं तो बहुत अच्छी बात है अगर आपने साथ के साथ पहले ही सॉल्व कर लिये हैं तो ये तो बहुत अच्छी बात है लेकिन काफी बच्चे ऐसे भी होंगे जिन्होंने इस सॉल्ब नहीं किये होंगे अब अपना एटिच्टूड डवलब करेंगे और ऐसे क्विश्चन्स को सॉल्ब करेंगे यहां देखिए हैं क्या चेंज हुआ है अब रियक्तेंट और प्रोड़क्ट के होने वाले चेंज की तरफ ध्यां दिया करें यहां OH है, यहां Bromine है यहां OH की जगे Bromine आया है अब सोचिए वो कौन सा रिजेंट है जो OH की जगे Bromine लगता है OH की जगे हैलोजन के लिए हमने आपको पहले चार रिजेंट बताये थे PCL5, PCL3, SOCL2, HCLN, ZNCL2 तो यहां पर कलोरीन की जगे Bromine तो PBR5 यह लगा दें, आपका रिजेंट बनेगा कोशिश करें कि अगर आपको साइट प्रोड़क्ट याद रहते हैं तो बहुत अच्छी बात है जैसे यहां HBR, POBR3 साइट प्रोड़क्ट रहेंगे लेकिन कोशिश आपको करनी चाहिए अगर आप हमारा पिछला वीडियो देखेंगे जिसमें function of reagent बताये गया था तो वहां मैंने बकायदा आपको सिखाया था कि O.S. की जगे कलोरीन का बेस्ट मेथड कौन सा है और वही आपने लिख देना है SOCL2, thymil chloride बेस्ट इसलिए कहते हैं क्योंकि side product gaseous है evaporate हो जाएंगे इसी वे इसको best method कहा जाता है देखा आफ़ान है reagent के function अगर पता हो तो बड़ी आफ़ानी से इसको finish up किया जा सकता है इथनोरिक acid, ethnoil chloride क्या है change, क्या हुआ है change O.S. की जगे पे chlorine आया है कौन सा function है, सामने है कई सारे function, जो याद रहें, उसे कर दो अब यहां आपके exam में question आता है कि क्या इस reaction को HCL, ZN, CR2 से किया जा सकता है first lecture के अंदर हमने जवाब दिया था ढूंड़े गा उस जवाब को और ऐसे उन reagent को लिखा और इन conversion को सासथ लिखा अपने notes तयार करें एक अलग से separate copy बना लें यह organic का अजब गुजब method है जो हम आपको करवा रहे हैं जहां minimum के अंदर आप maximum organic को stepwise manner के अंदर सीखेंगे remember, तो कोशिश करते रहें और सीखते रहें, all the best झाल सीखें हुमका डपको क्युट उल झाला सक दोपी गल तो झाल झाल जैटी टो झाल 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 झाल